मुंगे की बीज से तेल, चाल, पत्ती, गोंद और जड़ से आयर। मुंगे की बीज के चूर्ण से पानी शुद्ध किया जा सकता है। इस तरहा मुंगा आज की युग की संजीवनी बूटी है। मुंगे की पत्तियां शीशू और बढ़ते बच्चों के लिए टॉनिक के समान है। इसके पत्तियों के 25 ग्राम चूर्ण से बच्चों को 42 प्रतीशत प्रोटीन, 125 प्रतीशत कैल्शियम, 6 प्रतीशत मैगनेशियम, 74 प्रतीशत आयर। इसकी पत्तियों का रस बच्चों को दूद में मिला कर देने से बच्चों की हड्डियां मजबूत होती है। महिलाओं को मुंगे से कैल्शियम, विटामिन, आयरन और अमीनो अमल मिलता है। मुंगे की पत्तियों का रस गर्भवती माताओं को प्रसव पीड़ा से राहत देता है। और इससे माताओं में दूद का स्राव भी अधिक बढ़ जाता है। मुंगे को लगाने के लिए ताजे बीजों को रात भर पानी में भिगोएं। खाद और बालू रित मिली आड़ भाई चार की पॉलिथिन बेग में दो बीज प्रती बेग के अनुसार एक सी दो इंच की गहराई में बीज को लगाएं। एक महाबाद पॉधों को डेड़ भाई डेड़ के गड़े में लगाएं और हल्की सिचाई करें। और तो और आप इसकी चूर्ण को टी एचार की पाउडर में मिला कर लड़ू और चक्की भी बना सकते हैं। और साथ ही डाइट चार्ड की माध्यम से ये बता सकते हैं कि किस वजन की बच्चे को कितनी मात्रा में मुनगी का पाउडर देना है। सागर संभाग से कुपुशन दूर करने में मुनगा एक महत्व पून हत्यार है। कुपुशन की इस लड़ाई में हम सभी शामिल हों। एवं माता और बच्चों की स्वास्त को।